आप computer को शटडाउन कैसे करते हैं? जनरली हम दो ही तरीके से computer को शटडाउन करते हैं। नंबर फर्स्ट है, यहाँ से आप देखो, मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ इसको। यहाँ से आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करके और यहाँ से आप पावर पे क्लिक कर करके किस पे जाओगे? शटडाउन पे जाकर के आप computer को शटडाउन करते हो। या फिर दूसरा जो रास्ता है हमारे पास वो है ऑल्ट एफ फोर प्रेस करके हमारे सामने ये शटडाउन का डायलॉग बॉक्स आता है, जिसपे हम ओके करके computer को शटडाउन करते हैं। इन दोनों तरीकों के अलावा आज हम आपको बताएंगे कि एक नया तरीका कौन सा है जिससे आप computer को एक डबल क्लिक करने से ही आप computer को डायरेक्टली शटडाउन कर सकते हो। तो वो कौन सा तरीका है जानने के लिए देखते हैं आज का वीडियो। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज उसको सब्सक्राइब करना तथा साथ आने वाले बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमारे डेस्कटॉप पे राइट क्लिक करेंगे। आपको देखो दिखाई नहीं दे रहा तो मैं थोड़ा जूम कर देता हूं। राइट क्लिक करेंगे और कहां पे आएंगे, न्यू पे आएंगे। और न्यू पर आने के बाद हम क्या करेंगे, शॉर्टकट के ऊपर क्लिक करते हैं। शॉर्टकट के ऊपर क्लिक करने के बाद में देखो हमारे पास ये डायलॉग बॉक्स खुल के आता है, जिसके अंदर हम क्या लिखेंगे, slide to shutdown, S L I D slide to S H U T D O W N, slide to shutdown dot E X E. ये लिख करके हम इसको क्या कर देंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में देखो आपके पास क्या बता रहा है आपको, type a name for this shortcut, कि आप जो शॉर्टकट बना रहे हो इसका आप नाम क्या लिखना चाह रहे हो। अगर आप अपना खुद का नाम लिखना चाह रहे हो तो लिख सकते हो, या फिर आप बाय डिफॉल्ट ये स्लाइड टू शटडाउन को ही रहने देना चाहते हो तो वो भी छोड़ सकते हो आप। जैसे हमने यहाँ पे अपने चैनल का नाम लिख देते हैं, जैसे R Kay Educational हमने लिख दिया। उसके बाद हम क्या करते हैं, फिनिश कर देते हैं। ये देखो हमारे पास डेस्कटॉप पे शॉर्टकट बनके आ चुका है। अब हम इस शॉर्टकट पे क्या करेंगे, देखो राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद में यहाँ से इसकी प्रॉपर्टीज के अंदर आएंगे और प्रॉपर्टीज में आने के बाद में देखो यहाँ पर हमें, हमें ये ऑप्शन मिल रहा है, कौन सा, चेंज आइकन, कि उसका आइकन चेंज करना है। अब ये देखो यहाँ पर हमें क्या मिला, choose an icon from the list और स्पेसिफाई ए डिफरेंट फाइल, कि आपके पास यहाँ पर एक फाइल मिलेगी जिसके अंदर से आप डिफरेंट डिफरेंट आइकन चूज कर सकते हो। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसको ओके करते हैं और ये देखो यहाँ पर हमारे पास कुछ आइकन आए हैं, हमारे पास और भी है, देखो आगे जो भी आपको अच्छा लगे वो आप ले सकते हो। तो जैसे हमने ये ले लिया, इस आइकन को हमने सेलेक्ट किया, ओके प्रेस किया और यहाँ से हम इसको अप्लाई करते हैं और ओके कर देते हैं। ये देखो हमारे पास computer को शटडाउन करने का हमारे पास शॉर्टकट तैयार हो चुका है। जैसे आप इसके ऊपर डबल क्लिक करोगे, देखो तो मैं आपको डबल क्लिक करके दिखाता हूँ, डबल क्लिक करोगे तो हमारे पास एक ऐसी स्लाइड बन के आएगी। अगर आपको computer को शटडाउन करना है तो आप इसके ऊपर माउस से प्रेस करके इसको जैसे ऐसे नीचे खींचोगे तो देखो तो मैं इसको पूरा नीचे नहीं खींच रहा हूं, क्योंकि नीचे खींचते ही हमारा computer क्या हो जाएगा, शटडाउन हो जाएगा और हमारी जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रही है वो क्या हो जाएगी, पूरी डिस्ट्रॉय हो जाएगी। इसलिए मैं इसको नहीं कर रहा हूं। जैसे देखो अगर आपको इसको शटडाउन करना है तो इसे डबल क्लिक करना और इस स्लाइड को पूरा नीचे तक ले आना, और नीचे तक ले आओगे तो ले, ला करके माउस से उसको छोड़ते ही क्या हो जाएगा, आपका computer शटडाउन हो जाएगा। अभी हम इसको नीचे नहीं लेकर आ रहे हैं। जो आज हमने जो आपको स्लाइड टू शटडाउन का जो तरीका बताया ये विंडो 10 और विंडो 8 का सेम होता है, जबकि विंडो 7 के अंदर इसका अलग होता है। तो विंडो 7 के अंदर इसको कैसे यूज किया जाता है वो भी हम आपको अभी बताते हैं। विंडो 7 यूज करेंगे हम अभी, और विंडो 7 के अंदर हम दिखाएंगे आपको कि कैसे स्लाइड टू शटडाउन कैसे तैयार किया जाता है विंडो 7 के अंदर। अब हम देखते हैं कि विंडो 7 के अंदर स्लाइड टू शटडाउन कैसे वर्क करता है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम डेस्कटॉप के ऊपर माउस से राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद हम कहाँ आएंगे, न्यू के अंदर आएंगे और किस पे जाएंगे, शॉर्टकट के ऊपर क्लिक करते हैं। तो ये हमारे पास शॉर्टकट का डायलॉग बॉक्स खुल के आ गया। अब इसके अंदर हम क्या टाइप करेंगे, जैसा कि हम विंडो 10 के अंदर क्या कर रहे थे, slide to shutdown dot E X E कर रहे थे, लेकिन इसके अंदर कुछ थोड़ा सा उससे अलग रहेगा। देखो वो क्या रहेगा, जैसे हम लिखते हैं यहाँ पे shutdown, S H U T D O W N shutdown, और फिर क्या करेंगे, स्पेस देंगे और स्पेस देने के बाद माइनस का साइन लगाएंगे और फिर उसके बाद में एस लिखेंगे, फिर वापस स्पेस देंगे, फिर वापस माइनस का साइन और टी प्रेस करेंगे, फिर वापस हम क्या करेंगे, एक स्पेस देंगे और डबल जीरो लगाएंगे। डबल जीरो लगाने के बाद हम किस पे जाएंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखो ये आप उससे क्या कर रहा है, type a name of the shortcut, कि जो भी आप शॉर्टकट बनाना चाहते हो उसका आप नाम यहाँ पे लिखो। तो जो भी आप यहाँ पे अपना नाम लिखना चाहो वो लिख सकते हो। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट क्या लिखा हुआ है, शटडाउन लिखा हुआ है। हम एक बार शटडाउन को ही रख लेते हैं और यहाँ से फिनिश कर देते हैं। फिनिश करने के बाद ये देखो हमारे पास कुछ इस तरीके का ये शॉर्टकट बन के आया है। अब हम क्या करते हैं, अब हम इस शॉर्टकट के ऊपर राइट क्लिक करते हैं और राइट क्लिक करने के बाद किस पे आएंगे, प्रॉपर्टीज के ऊपर आएंगे और प्रॉपर्टीज के ऊपर आने के बाद में नीचे हमारे पास क्या लिखे हुए हैं, यहाँ पे देखो ये ऑप्शन है, इनके अंदर क्या लिखा हुआ है, चेंज आइकन। और चेंज आइकन पे क्लिक करने के बाद में देखो हमारे पास एक मैसेज आया है जिसके अंदर क्या लिखा हुआ है, change an icon from the list और स्पेसिफाई ए डिफरेंट फाइल, कि आपके पास एक लिस्ट खुल के आएगी जिसके अंदर आपसे आप आइकन को चूज कर सकते हो। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, ओके करते हैं। ओके करने के बाद देखो इस तरीके से हमारे पास आए हैं, तो इनके अंदर से हम इसको चूज कर लेते हैं और ओके प्रेस कर देते हैं और यहाँ से अप्लाई एंड ओके। ये देखो इस तरीके का हमारे पास बन के तैयार हो चुका है शॉर्टकट। इसका ये शटडाउन का शॉर्टकट बन के हमारे पास तैयार हो चुका है। अब जैसे आप इसके ऊपर डबल क्लिक करोगे तो आपका कंप्यूटर शटडाउन हो जाएगा। आप यहाँ पर इसको डबल क्लिक करोगे तो डायरेक्टली ये शटडाउन हो जाएगा। जबकि विंडो 10 में क्या हो रहा था, विंडो 10 के अंदर स्लाइड आ रही थी हाफ के अंदर, फिर उस स्लाइड को पकड़ के नीचे खींच रहे थे तब वो शटडाउन हो रहा था। लेकिन विंडो 7 के अंदर आप इसके ऊपर डबल क्लिक करोगे, करते ही आपका कंप्यूटर क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिक शटडाउन हो जाएगा। आई होप दोस्तों आज का वीडियो आपको काफी पसंद आया है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर करना और जितना हो सके इसको शेयर करना। ठीक है दोस्तों, तो जल्द मिलते हैं एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ एक नया वीडियो लेकर के। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।